जी तो शुरू करते हैं फ्रेजल वर्ब से ठीक है कुछ टाइम से फ्रेजल वर्ब जो है गैप आ रखा है और बहुत ही हर्ष की बात है कि आपकी मानसिक शान्ति जो आपकी वो बिल्कुल संतुष्ठ है आप मानसिक रोप से संतुष्ठ हो बजन नहीं बड़ा आपके जो है माइंड पर स्ट्रेस नहीं बड़ा कुछ तो कम हुआ अगल याद ही कोनी ओनला रही और बता दे रोजगी छह साथ चलो देख लेना जैसे भी हो यह जो रन वर्ड से जो है एक एक करके हम यहां तक पहुंच गए हैं मैंने एक दिन आपको कहा था कि आप देखत किसी चीज के मध्यम से गुजरना है तो किसी भी वर्ब के आगे थ्रो वर्ड लगा दो वो फ्रेजल वर बन जाएगी हमने इस किताब के मध्यम से गो थ्रू किया मतलब पढ़ा समझा अंडरस्टेंड किया और आज हम है जो रन वर्ड तक पहुंच गए है ठीक है कहानी कहानी सेट करो माइंड में मैं बार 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 बता रहूं कहानी सेट करो रन डाउन कमजोर वक्ति क्यों ओ जाती है ऑर अपने क्या है कमजोर हो जाते कम जो depressed अब देखो अनकाउंट ऑफ ओर वर्क ही इस रुन डाउन, वह क्या हो गया है, थक गया है, कमजोर हो गया है, इस सेंस में, और टेकनिक देखो, मैं बहुत बार कहता हूं, बाद में बनी थी, टेकनिक पहले बनी थी, कैसे रण माने बाज तो रणो, डाउन माने, बैट जा है बाज तो बाज तो बैट जाएंग, मतलब ठक गयो, हाँप गयो, ओवर वर को, इस तरह की बाते होती है, डन अप हो जाएगा, क्या होता है डन अप, टाइड, ठेक है, उसके बाद में, रन डाउन, रन डाउन, अब इस रन डाउन का एक और मिनिंग है, ठेक है, क्या मतलब होता है, बुलू, बुलू, क्या मिनिंग होता है, इस रन डाउन का, डिस प्रेज, प्रेज क्या होता है, प्रशन सा, और डिस प्रेज क्या हो गया, अब कर के है, अब देखो, अड़त और रन डाउन, बाज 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 ये के हो गयो, डाउन हो खुद हो गयो, अब दूसर डाउन करना है, हमेशा ध्यान में रखना, Renan Martin दो मीनिंग बताते है, रन डाउन के, एक तो क्या करता है? खुद को डाउन होना है, एक दूसरे को डाउन करना है, अब ऐसे ही याद रखना पड़ेगा अपने को, रन डाउन, अब दूसरे रंडाउन का मतलब है मैंने बाज बाज गे लोगांगे किसी एक प्राणी दूसरे प्राणी की इतनी भाग भाग के बुराई करता है कि उसकी वेल्यू क्या कर देगा डाउन कर देगा भाग भाग के इदर उदर ज़ा जाता है वहीं दो शब्स मारे कर देगा अब ध्याआ रखना जब भी मैं रंडाउन का मीनिंनग क्या हजाएगा तो दो मीनिंग एक तो खुद RAW वन औ और एक सामने को कर में ठेक है खुद का मतलब ठक जाना कमजोर हो जाना हाफ जाने के सेंस में और दूसरे के उपेखशा करना ठेक है, डिस प्रेज करना उसकी बुराई करना, चुगले चप्टा करना बस किती राजी ही दख देख चुगले चप्टा ना मनता है मतल़ो, खुद का वर्ड ना खुद का वर्ड मिले तो सही ठीक है जानी पहचानी चीज मिले तुसे अब run out run down के दो meaning होगी अब run out कुण होगा है बताया हुआ है मैंने class में बताया हुआ run out कुण होगा है run out word कहां सुना है आपने सबसी ज़्यादा cricket में कै बल्ले बाज run out होगा इंग मतलब इंग पारी खतम क्या होगया उसकी पारी क्या होगी खतम होगी अब यहां पर लिखा पड़ा expired run down run out कोई player run out होता है तो कोई player run out होता है तो इसका मतलब उसकी पारी क्या होजाती है expired खतम हो जाती है अब देखिए जरा example पढ़िए ठेक है the lease of the premises has run out come to an end, अच्छा word है, come to an end, खत्म हो जाना, run out होते हैं, सर है, एक बात बताओ, आद प्लेयर भी यह यह आउट हो है, तो यह भी पारी खत्म हो है, तमें केकरा, ठेकरो, फाल तो को दिमाग खराब, अपनोंने एक ही ध्यान में रखनी है, कोई बल्ले बाज run out हो जाता है, तो उसकी पारी क्या हो जाती है, खत्म, तो run out का मतलब come to an end, समाप्ती परा जाना, कोई चीज खत्म हो जाना, कोई सी चीज का end हो जाना, हो गया, run through को एक बाज छोड़ दीजी, ठेक है, run up to, अब देखो, एक पहले amount to का वर्ड पड़ा था, come to, हमने देखा था कि come to का मेनिंग क्या हो जाता है, ठेक है, amount to हो जाता है, उसी तरह से run up to, amount to हो जाता है, अब देखो, हमेशा ध्यान में रखना, come to, amount to, run up to, 3-1-7 लिखो, हमने जो पीछे प्रयास करे हैं, पिछली जितने भी 25-30 classes में जितने भी हमने प्रयास करे है, रोजाना एक वर्ड जो उपने पड़ा है, ठेक है, उनमें ये शब्द हमने पड़ा था, yes, अब इसको जोड़ना इसके साथ किसको, run up to, run मने, दोडने के sense में, अब मने ऊपर two का मतलब, बराबर के sense में मान लेजिए, तो come to, amount to, run up to, ये लाइन बोलने हैं, दिन में पांच बार, सुबह चाय के साथ, फिर दूसरी चाय के साथ, तो अब की बार है ना मेरी बास सुनो, ये याद करने के लिए दो बार और चाय पिने लग जो, ठीक है, अब देखो बात सुनो, बोलना एक बार सारे बोलना, come to, amount to, run up to, मतलब equal हो जाने के sense में, राशी के sense में, पैसों के sense में ये वर्ड यूज किया जाता है, he has the tailor's bill run up to a large amount, अब चुनो जरा, आप बारी किया नहीं देखते हो, क्या पहले ही come to amount to, पैसों से related बात थी क्या, है, कुछ, देखो, taxes से बात ही, मतलब कहानी आएगी, पैसों से related, ठेक है, और बाद में भी यही वर्ड था, a large amount के जैसा सा वर्ड कुछ था, come to में, large sum था ना, बस, come to a large sum, सुनो, come to a large sum, ठेक है, amount to a large sum, और run up to a large sum, ऐसे ही example आएगे, अगर come to amount to, run up to का कोई example आएगा, तो ऐसे ही आएगा, और देखिए जरा, उसके बाद में है, हम बात करेना, run into, run into, into का मतलब क्या हो जाता है, अब देखो, into का मतलब क्या होता है, वैसे preposition में करते हैं, तो, गती से प्रवेश करना, अब क्या है, जो है, वो क्या है, लिप्त होने के sense में, यूज किया जाएगा, और देखिए जरा, run into का मतलब, incurred क का मतलब क्या होता है इंटू का मतलब उसमें अब धस जाने के सेंस में होता है ठेक है अब इसका मतलब वो क्या है रिनी हो गया है क्या हो जाता है रिनी हो गया है ठेक है आपने क्या बोला हाँ हाँ, सही है वो, ठीक है, तो run into, into का मतलब के अंदर जो है समाहित हो जाने के sense में प्रियोग किया जाता है, जैसे go into क्या होता है शब, go into, break into होता है, बोलो बोलो शाबास, very good, go into, examine के sense में है ना, जब हम, हम कोई भी चीज को investigate करते हैं, examine करते हैं, तो क्या करते हैं, into जाना पड़ता है तो, okay, मैं कर्जम दब गयो है, बंदो, है ना, तो run into, ठीक है, run into, जो है, debt के sense में आएगा अब देखो, run against, अब against word जब आएगा ना, ठीक है, against word जब जब आएगा है ना, run against, जब जब आएगा, तब, तब, against word आता है, विरोध होता है, उता है, अठे भी विरोध है ठीक है, ये है हमारी क्या, अब देखो, कोई बड़ी बात नहीं है, run against पढ़ेंगे ना, तो ये track याद रखेंगे, running वाला एक वेक्ती, यहां से दोड़ा, और एक वेक्ती, यहां से दोड़ा, ये दोनों आपस में जब दोड़ लगाई, एक दूसरे के against है, दोड़ रहें, yes, और against भी है, against भी है, एक ही track पर दोनों आमने सामने आ रहें, तो कहीं न कहीं तो ये आके क्या करेंगे, meeting होगी, बुल क्रिकेट बड़ा में अच याद रखना है, ठीक है, run down याद करें, तो run down दो लोगा न करनवाई है, बोल दियो, एक तो खुद को, खुद को कहने के sense में, ठक जाना, कमजोर हो जाना, दूसरे के sense में, बुराई करना हो, उपेक्षा करना के sense में, ठीक है, अब पेक्षा करन ठीक है उसके बाद जो है हमने run out हो गया run into करजवली बात याद रखना है run up to run up to amount to run up to याद हो जाएगा उसके बाद run against में ध्यान रखना है यह running track अब याद कैसे रहेगा यह running track है और एक track पर दो लोग दोड़ेंगे against दोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा chance to meet बही मुझे नहीं पता कि कितना कैसे याद गरपा हो लेकिन अब रायाद ऐसे रहेगी ठीक है उसके बाद में है run up अब सुनो run up फिर से cricket आ गया अब run out भी cricket में होता है और run up भी cricket में होता है लेकिन run up टू क्या महँ हो है रिप्या महँ हो है अब run up कि शुके देख रन अप वाली क्या बात होती ये क्रिकेट में बोल फेंके जक्या नी बोत बड़ो रहना पैसो ये बक्तर गो बोलते ग नी बोलते थे कोन बोल लाग थेक ओ ठेक पास हो आड़ा हो कोई दूसरे अग्रें आड़ा हो थारू कौन बोली जे मैं बोलू सुनो जब एक बोलर जो है न थारू कौन बोली जे किठके रो डंगी करता है बोल करता है फास्ट बोलर तो वो क्या करता है थोड़ी दूर से बाग के आता है यस बाग के आता है और फिर बोल फेंकता है और उस बाग के आने के जो है पर्टिकुलर जो जगह होते है उसको बोलते है रन अप ठेक है अब वो रन अप क्यो लिया जाता है आप यह अब ना से खड़े-खड़े बोल फैंकोगे क्या होगा दीरे वो अपनी बोल की speed को क्या करेगा बढ़ाने के लिए दूर से बागए अब रन अप क्या मिले वे है इनकरीज करनका और इम देखो दानके लिखड़ुए run up का मेनिंग क्या हो गया देखो run up run वाली सारी जो word है वो किस से है बाजण दोड़न हुई है कदी बाजबाजगे बुराई करें कदी बाजबाजगे ठक जे कदी बाजबाजगे कोई करजम दब जे run into कदी बाजबाजगे कोई सामने एक ट्रैक पर बाजबाजगे और अब क्या हो गया run up लिया है और run up अगर लिया है run up अगर लिया है तो speed को क्या करेगा increase करेगा अब देखो बड़िया एक्जामपल running over में आपन द्यान राखनों है चाले देख ची टोपियो याद हैगे करवाया है ठेक है अब run over जो word है ना अब इसको समझे अच्छी तरीके से run मने अब कड़ आपन कोई दोड़ा अब कड़ दू दर्चा दोड़ से टोपिया अम टेकेडी हैं जीगी भाद ओड़सी ठेक है जी हमान लिवो टोपियो एतो बांकेड़ हो अपन कोई मतलब को नी इम्मो दूद़ पड़िये ठेक है छाह है मान लिवथार चाह हुजी सब्रोव है बढ़ा है ठेक है छाह है ठेक है अब आपने में पर आगब्ड़ता रखां के करना हैं ओर्वहर उपराक्र आर पड़ेगा बसी थिए मूंझ से बुनिए चाहिए जो भी है ठेक है और टॉपियो हां उटॉपियो ऑसे ले ब Kenny兩 जह वह बुखरिए अगर आपधाऊयव गईर änd दाल and तो वो के हो जेगो? overflow, क्या हो रहा है? overflow हो रहा है, तो overflow रन over, over मने उप्राकर, आपि देखा नहीं, over the bridge, उप्राकर देखा ऐसे ही आद रहेगा, कोई हilाज नहीं है, चलो बताओ फिर, बिना देखें बताना है, ठीक है? मैंने यहाँ पर कोई मिनिंग लिगा है, रण डाउन के कितने मिनिंग? पहला, खुद के लिए, दूसरा, सामने, दूसरे की क्या करनी है? और खुद की क्या करनी है? अच्छाई नहीं करनी है, खुद की बुराई करनी है, जीवन में नहीं, फ्रेजल बर्ब में, तो है खुद के बारे में कमजोर होने के सेंस में बागदौड हएं हाँ वरई-गू बड़ा सोय सबसकी आससा है आपने बात को अची तरीके से बढ़ी यह मतलब बैक खएक बड़ाả गर altre Kurt Bay किया होता है आप गर्गण के में करें में होता है क्रिकेट में जब एक बोल को फेंका जाता है किसी फिल्डर के द्वारा तो एक जो एक टी खड़ा होता है गोल की प्रेट या बोलर वो उसको कैच करता है कई बार उससे छुट जाती है तो वो कहता है कि बैक अप करना चाहिए अब बैक अप करना चाहिए वो क्या कर लेगा है ऐसका मतलब बाल को उस बोल को कैज करने में क्या कर रहा है तो ठीक है बैक अप क्या हो गया थे घे यह कुण्क गोग कर ना अभी यह दिख लो कर आ है ठीक है तो यह क्या हो जाता है रन आउट रन आउट तो मैं कुण05 कॉक norm युद कम इन औरड न気 जो रन इंटू करजम दब गयो, रन अगेंस्ट, वो, बस ये याद आ गया ना, कहानी सेट है, रन ओवर, टोपियो, रन ओवर, याद हो गया, याद हो गया क्या, तड़के बात करशन दर्शा गया, चलिए बात करते हैं, अरे, बताना जरा, आपके याद हो गया क्या, अरे, बताओ, बताओ, सुनिए ध्यान से, नरेशन से रिलेटेड बहुत सारी बाते हैं, आपने जो है, वो, होप सो पड़ी होगी, लेकिन, किताब भी ग्यान में, और इस तरह की बातों में थोड़ा सा फरक होता है, ठीक है, किताबी ग्यान में, किताब में जो चीज लिखी जाती है न, उससे थोड़ा सा हटके, आज पहले सारे नरेशन्स के रूल को बात कर लेते हैं, सारे रूल्स की बात कर लेते हैं, जो भी rules main है यानि हर sentence में जो rules काम आएंगे उनकी बात कर लेते हैं तो सीधा सीधा मतलब यह है कि आज की class अगर अच्छी तरीके से समझ गए तो क्या हो जाएगा आप जो है वो लगबग question जो है वो कर सकते हो सदहरनते देखिए क्या होता है narration में क्या होगा दो चीज़े होगी एक तो हम बात करते हैं direct speech और एक हो जाती है indirect speech direct और indirect speech हो जाएगी अब direct speech की विशेष्टा जो है वो क्या होती है inverted commas etc structure यह ऐसा होता है कहते हैं कि story और poem क्या होती है पहचान कैसे होती है है बताओ जरस्बस है क्या होता है की हाई है राइम होती है इसमें जो है वो सारी चीज़े fix होती है राइम होता है श्टेंजा होता है ऐप्वित्र कि पोईटरी को अपने देखकर आपने अपना-प्रसैंट भी ह। ये जने संब और थी व서 डिवण बनारे हैं तो इस एया को बना चल्टरी की राहिं तुझे देखा तो यह जाना सनम, प्यार होता है दिवाना सनम, दोनों लाइन हैं, तो इन में common क्या है, आना सनम, आना सनम, ठेक है, तो यह चीजे क्या है, common है, हमें कहीं न कहीं, जो है, उसका face देखकर, भी पता लग जाता है sometime, और face देखकर, इसमें कुछ एक, जो है, वो, rhyme, वगरा, वगरा होती है, उससे पता चल जाता है, उसी तरह से, narration में बात करें, तो एक, जो है, line, very important आएगी, कौन सी, he said to me, he said to me, इस तरह की, जो है, एक बात लिखी होगे, अब पहली बात यह, कि, आठवी, नम्वी, दस्वी तक, जो है, वो, आप करोगे ना, तो, he said to he, मिलेगा, और की कोन मिले थे, की कर लेएगे, ठेक है, और इन सेटने में, शाबर, told में बदलेगा, का asked में बदलेगा, और कठे कोन जाए, जैसे जैसे जो है, वो, इनसान ने क्या करा, लालच बढ़ा, जैसे जैसे इनसान की, जो है, इच्छाएं बड़ी, और RPSC का फा इस तरह की प्रिश्तितियां आपने ध्यान में रखनी है, कोमा और इन्वर्टेड कोमा आ गया, अब यहां पर कुछ भी आए, आप जब नरेशन को पूरा करोगे, तब तक आप यह बात समझ जाओगे, कि कुछ ऐसा ऐसा होता है, he said to me, he asked me, कोमा, इन्वर्टेड कोमा, you are a good student, बगएरा बगएरा, इस तरह की बाते होती है, ठेक है, तो he said to me, ठेक है, और sentence हमने लिखा, मैं न तीनो प्रणावन लिख रहा हूं, ज्यादा sentence है नहीं, ठेक है, I cannot give you my mobile, I cannot give you my mobile, मैं तुम्हे अपना mobile नहीं दे सकता, देयो भी ना गडबड़ो जे किए, तो यह sentence अब यह sentence के अंदर खास क्या है, कि यहाँ पर said है, इस तरह की दो closes है, इन दो closes में जो है, यह है, इसे कहते हैं, reporting verb, और इसे कहते हैं, reported speech, यह बात आप देख लो, यहाँ मैं लिख देता हूँ, RV, reporting verb, और RS, reported speech, आज के बाद, जब कभी भी इन दोनों closes का जिक्राएगा, हम RV और RS बोलेंगे, yes, ठीक है, इसका जब answer बनेगा ना, indirect speech में, तो इसमें बनेगा, he told me that, सोची जरा, हमने क्या किया, हमने पहला परिवर्तन कर दिया है, क्या परिवर्तन, कि said को हमने किसमें बिदला है, told में, हमेशा खयाल रखेंगे, preposition को उड़ा देंगे, to नहीं लिख कि most of the cases के अंदर 95% cases में हम preposition को उड़ाएंगे, he said to me, में two को उड़ा दो, ठीक है, उसके बाद में, that अपनी तरफ से, जो underline किया हूँ है, वो अपनी तरफ से लिख रहे हैं, ठीक, यानि हर एक sentence में direct से indirect जाते समय, एक connective लगाना है, क्या लगाना है, जरूरी है, yes, अब किस की according होगा, sentence की according, जैसे assertive sentence है, तो that लगेगा, क्या लगेगा, that, interrogative है तो, if, what, या फिर wh word, या फिर weather लगेगा, imperative है तो क्या लगेगा, to, not, to लगेगा, या फिर that लग जाएगा, अगर exclamatory है तो क्या लग जाएगा, that, इस तरह के connective में आगे लिख दूँगा, ठीक है I, अब I को मैंने बना दिया, he, क्या बना दिया मैंने, he, अब ये he का मतलब दूसरा change हो गया, हो गया, अब can को क्या बना देंगे, could, not, give, you, you के according, me, my है, तो क्या हो जाएगा, his, mobile, ये sentence हो गया, अब इसमें क्या क्या change किया, अब ये किया हो गया, फिर जो है, हम यहाँ प लगा देते हैं, हमने क्या करा है, वर्ब change कर दी, क्या change कर दी, वर्ब change, उसके बाद में हमने क्या कर दिया, ये प्रोनाउन था न, तो हमने दूसरा प्रोनाउन चेंज कर दिया, और फिर हमने तीसरा प्रोनाउन चेंज कर दिया, कोई भी adjective, very good, ठीक है, अब सुनो, हमने दो तरह की वर्ब जो है वो change की है ठीक है? वर्ब जो है हमने change करी है हो गया? उसके बाद अगर बात करें तो हम जो है वो ये देख पा रहे हैं कि हमने क्या करा है ही को, मी को और हीज को इस तरह से pronoun वाली सी परिस्तितियां change करी है देखो ये तो subjective pronoun, ये possessive objective लेकिन बना pronoun से है तो इसी में पढ़ लेंगे अपने हमने क्या करा है? pronoun change करे है ठीक है? क्या किया है? pronoun change करे है हो गया? दूसरा change ये पहला change हो गया अब मैं अगर यहाँ पर थोड़ा सा और लिखता ठीक है? अगर मैं यहाँ पर थोड़ा सा और लिखता तो मैं यहाँ पर लिखता today क्या लिख दिया? today और यहाँ पर कर दूँगा मैं that day और हमने ये वाला change भी कर दिया क्या? time adverbial time adverbial यानि हमें समन्यत है direct से indirect जाते समय हमें क्या करने पड़ते हैं? समन्यत है three changes करने पड़ते हैं कितने? three changes करने पड़ते हैं इन तीन changes में पहला हो जाता है verb change दूसरा हो जाता है pronoun change और तीसरा हो जाता है time and place adverbial change चलो मैं पूरा लिख देता हूँ time oblique place ये हो गया ठीक यनि एक sentence के अंदर हमने क्या करा है सारे changes देख ली क्या क्या change करना पड़ सकता है तो in future जब भी आपको sentence मिले narration के अंदर तो आप खयाल रखोगे यहां he said to me तो sad को देख लो word इसको बदलना है के नहीं बदलना है आगे की परिस्तिती है yes ठीक है अब चलते हैं अपने थोड़ा सा इसको आगे लेकर ये बाते समझ में आगी कोई दिक्कत हो तो बताना ठीक है सरसिर दुख रहा है इसका कोई लाज नहीं है ठीक है सबसे पहले हम बात करेंगे न वर्ब change की ठीक है कौणसी कौणसी रिपोर्टिंग वर्ब में और रिपोर्टेड स्पीच में दो परकार की वर्ब change है तो सबसे पहले हम जो है रिपोर्टिंग वर्ब की बात करते है सपोज करो कि हमें शब्द मिला है कौन सा said कौन सा वर्ड मिला है said अब पहली बात कि ये said word जो है किसी भी रूप में आ सकता है ये said word say भी आ सकता है says भी आ सकता है said भी आ सकता है will said भी आ सकता है तो मैं पहले जो है वो आपको ये ही बता दूँ थोड़ा सा लिख दूँ कि वर्ब कौन कौन सी आ सकती है say says said or will say had said या फिर have said कुछ भी आ सकता है इस तरह कि कोई भी एक वरब अपने को subject के बाद में reporting वरब में आ सकती है अब इसको change करना है इसको change करना है तो खयाल रखेंगे अगर plus में 2 लगा है अगर plus में 2 लगा है ठेक है अगर 2 लगा है तो हमने क्या करनी है इसको change करनी है ये बात थोड़ी सी ध्यान में रखना कि अगर हमें इस तरह का कोई sentence मिले और उसमें sad, says वगरा इन में से कोई एक वरब आए और उसके बाद में 2 लगे तो बदलना है क्या करना है बदलना है सबसे पहले क्या लिखा है से वरब की first form तो किस में बदल जाएगा tell में किस में दूसरा क्या लिखा है तो क्या किस में बदल जाएगा tells में तीसरा क्या लिखा है किस में बदलेगा और ये हमारा favorite word है ठीक है कई बिनी काम told में चेप है अठे के आगयो has told has told तो फिर भी जाचता है क्यों मतलब आदत इसी कसूती पढ़े डिया है कि आप अपन चुट्टे को ने अब उसके बाद में क्या है will से आया है तो किस में चेंज कर दो गई है will tell me देखो same word है उसको tell में बदलना है एवाक्की has, have, will बगएर है अई पढ़ने ठीक है तो किस में कर दो आप will tell में has set आगया तो किस में कर दो गई has oblique have प्लस में told में कर दो मतलब क्या है ध्यान रखें कि अगर वाक्के में to आजाए तो हमने क्या करना है in में बदलना है ठीक किन आयो पुठा ठीक है अब देखिए मैं बात लिख रहा हूँ अगर वाक्के में to नहीं हो only in assertive sentence only in देखो imperative में exclamatory में interrogative में change होगा ही होगा लेकिन मैंने ये अलग से लिखा है अगर वाक्के में to नहीं हो ये सारी किस की बात चल रही है यहाँ पर लिख लेना assertive sentence की बात चल रही है किस की चल रही है assertive एक नमबर की Renan Martin खोलो पहला chapter है sentence ठीक है पहला chapter है sentence इसमें जो assertive sentences दे रखे हैं इनकी बात की जा रही है only assertive sentence की बात की जा रही है ठीक है only in only in assertive sentence सिर्फ assertive sentence में अगर to नहीं आए तो देखो जरा उदर say को क्या कर दोगे say sage को क्या कर दोगे sage sad को क्या कर दोगे sad मतलब जैसा है न वैसे का वैसे लिखना है ठीक जैसा है वैसे का वैसे लिखना है sentence देखिए he says to me comma inverted comma ठीक है और आगे आजाए I am your friend यह sentence आ गया हमें इस वाक्य का जो है structure देखते हैं उमें पता चला की वाक्य कैसा है assertive है assertive है ध्यान देना जब भी चार option पढ़ो जब भी चार option पढ़ो तो यहाँ से शुरू करना है he said to me तो देखो आँखों के आगे आएगा यह आँख बंद कोन करनी अटसी आगे आँखों के आगे आएगा लेकिन पहले पहचान करो नरेशन में कि यह sentence कोन सा है यह sentence पहचान में आता ही आपको दो तीन बातें clear हो जाएगी क्या कि said को किस में बदलना है connective क्या लगाना है बस यह दो बाते clear करो दो option काटो ऐसी परिस्तितियां पेपर में होते रही है देखो He says to me I am your friend वह मुझसे कहता है कि मैं तुमारा मित्र हूँ वाक्या कौन सा है assertive है अब देखना है कि too assertive है तो too लगा है कि नहीं लगा लगा है तो इसको किस में बदलोगे He tells me Tells में बदलना है अग्या की भी आवाया थाने टेंजन कोलनी सर वो आग्या कर देव मानने बता देव यह रोणों कोनी आपन नहीं सर पूरो कर देव थोड़ से थोड़ से थोड़ सो बता देवर जी वाई क्या मदलना हो भाल तुमें मांगनों कोनी अभी तक हमने देखा है कि वरब चेंज रिपोर्टिंग वरब में अगर हो और वो भी असरेटिव सेंटेंस में हो तो टू आ जाए तो किस में बदल देंगे अब अगर मैं यहाँ पर से कर देता दे से तो यहाँ पर क्या जाता टेल यहाँ आजाता अब देखिए यह पहली बात क्लियर हुई फिर मैं कहता हूँ वाक्य का फेस देखके लग रहा है वाक्य का structure देखके लग रहा है कि इंडरेक्ट स्पीच है यस और इंडरेक्ट स्पीच है तो he said you are my friend वाक्य कौन सा है असरेटिव है तो इधर देखो क्या to आया है नहीं आया इसका मतलब इसको किस में चेंज करेंगे he said only said ही करेंगे मतलब असरेटिव सेंटेंस में फरक पड़ता है कि to आया है या नहीं आया याद रखें इस बात को ठीक सिर्फ वर्ब चेंज कर रहे हैं अभी only वर्ब चेंज क्यूंकि चार ओप्शन मिलेंगे न आपको तो वाक्य पहचानो और यहां देखिए आप सेड को किसमें बतला है आज ही जो है प्रीविस एर क्यूशन पेपर देखें आज ही पुराने क्यूशन जो है आपको टेस्ट पेपर दिये हुँद वो देखिए ठीक है उनमें अगर आप देखोगे न तो आपको क्या पता चलेगा कि जैसे ही आपने सेंटेंस का निचर देखा कि कौन सा सेंटेंस है चार में से तो आप सबसे पहले चार उप्षन में देखिए सेड को चेंज करना है कि नहीं करना है और करना है किसमें करना है और कौन से सही है उप्षन चली, next अगर हमारा वाक्य इंपेरेटिव है, दो नमबर अगर हमारा वाक्य इंपेरेटिव है, ठीक है अगर हमारा वाक्य इंपेरेटिव आ जाएगा तो हम बात करेंगे किस चीज़ की, कि सैड वर्ड की ठेक है line यहाँ पर लिख लेंगे क्या कि to लगा हो या ना हो ठेक है set को change किया जाएगा किया जाएगा अब यहाँ पर मैं sentence लिखू कि set को बदलना किसमे है ठेक है तो set imperative sentence में क्या होता है order advice request तो किसमें बदल सकते है ordered और किसमे advised और किसमे requested और किसमे commanded ठेक है अब ध्यान रखना खयाल रखना इस बात का कि जब set को किसमें बदलो suggested to में बदलेंगे हमने क्या करा है he said to me you are my friend इसको to को उठा दिया था न लेकिन जब suggested to लगाएंगे ठेक है suggested to लगा सकते है या suggested के बाद ing भी लगेगा या तो suggested to लगेगा या क्या लगेगा वरब के साथ है ing लगेगा दोनों में से एक लगेगा ख्याल रखना इस बात का यानि कुछ एक ऐसी प्रिस्थितियां होती है जैसे prohibited for Rome होता है ठेक कि suggested कि इनके बाद में to नहीं लगाना इनके बाद में लगाना है ठेक है sentence देखिए sentence देखिए he says comma inverted comma ठेक है come here या पर come here बहुत ही complicated verb है कि wait here ये sentence आपने sentence देखा पता चला direct speech है कैसे पता चला inverted comma वगरा वगरा हमने देखा कि wait here कौन सा sentence है imperative पता लगा imperative है तो said को sage के बाद में to नहीं है तो change करेंगे के नहीं करेंगे बुलो बुलो करेंगे करना ही है imperative है तो he क्या कर देंगे he advised advised कर दिया कर दिया अगर sentence आजाए he said to me comma noted comma don't wait here वाक्य पड़ा पता चला कौन सा वाक्य है किस तरह का वाक्य है reported speech में direct speech है और sentence कौन सा है imperative यहाँ पर to लगा है तो change हो गई होगा क्यूंकि वाक्य imperative है तो कैसे भी करो यहाँ नहीं लगा है तो वाक्य change यहाँ two नहीं लगा है तो said को change एक तो मना कर रहे हो आहातों से, और गर्दन से भी मना कर रहे हो, और बोल रहे हो कि चेंज करेंगे, ऐसे करके दिखाओ, का तो यह करोगा, अरे भई, असरेटिव में सिरफ टू लगा, नहीं लगाओ, तो नमत चेंज करो, असरेटिव की कहानी है वो, यह कोई आपके पेपर की बात तो है नहीं, ठीक है बताएंगे तो लंबा प्रोसेस चले, थन्या तो पूरो चाहिए, गुरुजीन टेस्ट करो थे, पूरो, आप और टेस्ट सम्माई को नहीं, ठीक है, तीसरा सेंटेंस कौन सा होता है, इंटेरोगेटिव, इंटेरोगेटिव सेंटेंस आ जाए, ठीक है, तो टू लगा हो या नहीं लगा हो, कोई फरक नहीं पड़ता, हमने सेड को चेंज करना ही है, यानि सेड को हम क्या करेंगे, चेंज करेंगे, करेंगे ही करेंगे, सेड और सेड टू, दोनों को ही चेंज करेंगे, दोनों को ही चेंज करना है करेंगे किसमें सबसे authentic क्या है ask ड़र, ask मने क्या होता है बताओ he asked me, you can meet her you can meet him निवेदन करते हैं, मिल लो ठीक है, आप कोई परिस्तिती बीयां हो सक है भी कोई फसेड हो यह आओ है विचारों बीच में बल नहीं आर तु जाग बात कर यार दो मिट बीयां हो सक है, वक्की यह कोई निवेदन को नहीं आउसक मने कहना भी होता है, पूछना भी होता है यह सेंटेंस पेपर में आया था और लोग अन आटेम्ट जो चोड़ते हैं टेस्ट में अन आटेम्ट चोड़ते हैं जो देखो रिपोर्टिंग वर्ब में आसक आगया परसंड डिलीट होगा मतलब ऐसे कर रहे हैं जैसे RPSC की सारी तो नियम आवली पड़िया इन्होंने ऐसे कर रहे हैं जैसे RPSC मतलब अंगर्गी बात है भी RPSC मतलब हो नी माई हाउस फेसी नोर्थ मतलब आरपेसी हो किन नहीं मूँ भोर्षक है परसन डिलीट भी जाने कर रहे हैं आस खेल पास आए अपड़िया दिमाग कर रहे हैं तो कर यह हो बलोर्षक ना रहे थन्य एक तो कुन समझाओ है जाले रहे बख्वास करें वाक्य पहचानना आए पहले सेंटेंस आएगा ही सेड टू मी कैन यू ओल यो बूरो जेंटेंस देखो इंटेरोगेटिव की पहचान क्या होती है कैन और यू हेल्पिंग वरा प्लस सब्जेक्ट और गेड़ो गेड़ो ही बतानता पिला है और जो लोग ये स्ट्रक्चर देख ले कैन प्लस यू यानी हेल्पिंग वरा प्लस सब्जेक्ट देख ले और ये टीचर बोलता है टीचर को बोलने की जुरूरत तो पढ़नी नहीं चाहिए ठेक है और दुर्भग्य की बात है कि हमें जुरूरत पढ़ती है क्योंकि can you help me ऐसे बोल दिया मालो सिंपल मोडल वाले कंसेप्ट मत लग जाना सर कन यू अगर can you बोल दिया और आपने इंटेरोगेशन नहीं लगाया और गुरूजी ने कोपी देख के कह दिया इंटेरोगेशन नहीं लगाया थाय कह यह कौनी गुरूजी तो मैं तो अठान को ही कौन के ओ दक्काऊं ही आया थे अरे पढ़ने वाले विद्यारती can you देखती है helping word plus subject देखा can you help me interrogation अपने आप आना चाहिए ठेक है what a nice bowl what a nice bowl इस तरह से यह sentence के बाद में आप यह लगा दोगे क्या ठेक है आपको what a beautiful girl वाली बात से यह चीज़ याद है और कोई करनी है इसका what an idea सर जी ठेक है sentence में can you आया है क्या आया है can you आया है इसका मतलब वाक्या कौन सा है interrogative अब interrogative में क्या करोगे अपने he को बदलेंगे किसमे asked जैसे sentence में तो ask में change करना है कर दिया अब सीधा ही आ गया he said comma inverted comma what are you और ऐसे करके यह आ गया what are you अब said अके लाया है तो क्या करोगे he asked ऐसे करके आप आगे कर दोगे इसको पूरा हम क्या practice कर रहे हैं बार बार ध्यान रखें हम practice कर रहे है reporting verb को कैसे change किया जाए ठीक सिर्फ reporting verb देख रहे हैं आगे क्या हो रहा है क्यूं हो रहा है हमें कोई लेना दिन नहीं है यह हमारा business नहीं है अबी हमारा business है कि reporting verb को आ जाए तो sentence पहले देखना है मतलो आंग क्या आठे पाड़नी है पहला इन्वेटेड कोमाज में कौन सा sentence है यह देखो और said को change करो step wise चलो अब जनता क्या करती है sentence आ गया जैसे sentence आ जाता है कोई भी sentence आ गया मालो he said he says to me I am your friend अब जनता क्या करेगी solution करते से मैं he says to me I am your friend he says to me I am your friend तो यह फुर फुर के देख्या के होगा है आप यह देखो he says to me I am your friend assertive to आया है change कर दो he said you are my friend अब कहीं आगे तो ब्याद दियो जैसरा I am your friend अब इसमें सीधा सेड आया तो इनने जिग्यां थोड़ी बदलनी आपने अपने देखो ना यह असरेटिव सेंटेंस है टू नहीं है तो चेंज नहीं करना बस कानी खतम है भी यह बाकी चक्र काट लियो चे जै थाना बटे जो एक्जामिनेशन अर भी होल भी सीट पर उजे खड़ा होगे इनने भीन गुमन दे तो देख लिए हो धरस्वां जै आस्क राएगा लास्ट आज का जो हो यह सेजवड़ा चोथा सेंटेंस कौनसा एक्सक्लामेटरी सेंटेंस इस सेंटेंस की खास बात है यह वस अभी तक यादर रखो कि यह सडन फिलिंग होती है और आंख्या काड़ काड़ के बोलनों है क्यों ठीक है क्यों ठीक है एक वर्ड आजा क्यों ठीक है तो इसको भी अलग अलग तरीके से बोला जाता है कि तुम वहां गए थे बले हाँ बले क्यों गए थे क्यों ये प्रशन है ठीक है तो ये क्या जाएगा sign of exclamation अगर ये वाक्य में आ जाता है ठेक है तो हम sad word को कैसे change करेंगे sad word को किस तरह से change करेंगे हम करेंगे exclaimed अब देखो वर्ब की second form है न खयाल रखें इस बात का ये sad word जिस form का होगा जिस tense में होगा उदर वो ही आ रखना है अब प्रथा चलती आ रही है हमारे जो है वो भारतिय प्रथा है कि sad को told में बदलना है और अमे sad ही दिखता है ठेक है मैं बता रहा हूँ आपको अगर reporting verb में sad से हटके कोई verb आ गई जैसे sage आ गई say आ गई, will say आ गई option number एक में sad आ जाए बाकी सारा जो गलत बाकी सारा सही हो ठीक है, बताऊंगा मैं भी बताऊंगा आपको, बाकी सारा sentence सही sage को उसने sad में बदल रखा है आपने तो वो हाँ है आपने तो बो सही है क्यों क्योंकि दिमाख में कूट-कूट बरेड़ है कि sad ठीक है, अपने sad दिखे है वो यहाँ told आगे न, चार उप्शन में तो पहले told करोगे, बलो क्यों sad ने told में बदल है अरे sad ने तो told में बदल है, से ने क्या हम बदल है फिर एक word रहे है अपने लेकि अल गरेग अल exclaimed with exclaimed with आप जो जैसा sentence होता है joy, sorrow, etc. जो है वो आप लिख सकते हो इसमें change करोगे ठीक है, एक हुर्रे word आता है, इसमें अलग-अलग meaning होते है ठीक है तो अगर bravo word आता है तो praised saying that, uploaded saying that, इस तरह से word आएगा bravo word आगया, तो यह कर दिया हुर्रे आगया है, तो jumped with joy हुर्रे कैसे बोले हुर्रा word आता है हुर्रा word जो है कैसे बोलते हो अराम से हैं, बैटे-बैटे हैं, मतलब आराम से बैठा हैं यहां in serious serious wow, serious mood में, मतलब ऐसे bigging hit by При मुबाइल में जो सर्चिंग चल रही है आपका रोल नंबर जो कुछ ऐसी प्रिस्तिति और अचानक आता है यह वर्ड और यह चीजें सोच समझ करनी होती अचानक वर्ड आता है ठेक है अब मैंने कहा था पहले आता है बाद में भी नहीं बोल सकते तो पहला वर्ड यह होता ह यह जो है ब्रैवो वगेरा आहा ओहो हो अमबै ठेक है इनको सारी आद है बाते ठेक है आहा ओहो आگए तो यह वर्ड बोलेंगे न तो इसको बोलते है जम्ड विध जोए अब यह न रून्तो रून्तो कोई हुर्रे बोली है imagine करो जराएने परिस्तितियों को आँख बंद करके एक बार सोचिए कि हुरे वर्ड बोलना है कोई मूँ सुजाए है रुश्यो बेठे और हुरे वर्ड बोलना है कोई रोन लाग रहे है बड़ा ही अजीव लगता है ये खुशी की बाते होती है तो jumped with joy और होता ही ऐसा है ठेक है He said We have won the match अब इसमें jumped with joy saying that They had won the match इस तरह के वर्ड आएगा क्योंकि jumped with joy जो है जब ये sentence बोला था न We have won the match हुरे वर्ड बोलके जब बोला था न तब उसने jumping करी होईगी ऐसा माना जाता है तो ऐसे sentence आते है गुरुजी ओ jumped with joy द्यान कठूं लागयो हुर्रे हुँ आप बोल के देखो हुर्रे कै हुर्रे इन या थोड़ी बोलनो है इस इस इद्धो खड़े-खड़े बोल दे अब गुर्जी बेटे अकूंट में आने बेटे हुर्रे बोली हुर्जी वो थोड़ी हुए है जब ये वर्ड ब्रेवो वर्ड बोला जाता था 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 ना तो वो होता है ब्रेवो वर्ड में शाबास सी देने के sense में और ब्रेवो वर्ड एक मतर ऐसा exclamatory word है जिसका हिंदी translation है बाकि किसी का नहीं है ठेक है हुर्रे का मतलब क्या होता है की को नहीं आहा क्या मतलब कुछ नहीं कुछ नहीं कोई मीनिंग नहीं होता इनका अब ब्रेवो वर्ड बोले जाते ना तो ब्रेवो वर्ड में शाबास वर्ड जो है उसको ना ऐसे सिर पे हाथ रखना या फिर पीट थपत पाना इस तरह की प्रिस्तितियां होती है तो वो upload होता है, praise होता है exclaimed with joy ये प्रिस्तितिया समझ में आई अब देखिए आपने क्या करना है ठीक है, अभी एक ही sentence लिखेंगे और उस sentence को अपने करके देखते हैं मैं लिखता हूँ sentence बस यहां गलती कर गए हाँ अभी पहले ही कह दिया कि अब तो change नहीं करेंगे क्यों assertivy तो नहीं change करेंगे बस पहले ही काने कलिए हूई मैं धोड रहा हूँ इसको, क्या कर रहा हूँ धोड रहा हूँ ठीक, अब दुबारा देखिए मतलब यह गलती आज के बाद होने नहीं चाहिए दोनों से कि he said word आते है ऐसे चिलाना नहीं है बहले yes मिल गया जो वह हमें चाहिए था वोई प्रसन मिल गया, अब हम change नहीं करेंगे क्यों, बहले गुरुजी ने कहा था गुरुजी तो कुछ और के और सगय कुछ और जो only in assertive sentence और जोड़ा था गलतीया नहीं करोगे दुबारा दुबारा देखिए he said to me comma inverted comma what will you do now अब बताओ, सिर्फ यही देखना है कि यह said word को किस में बदलोगे किस में बदलोगे ask में बदलोगे क्या बदलोगे ask में ज्यादा variety नहीं है मैंने एक ही शब्द लिखा है पिछली slide में मैंने एक ही शब्द लिखा है जो मैंने लिखा है ask कोई ना तो आपने घर की बात है अपने उसंचों सरकार लेंगे यह न, हाँ यह रोड़ा नाम चाहिए करो सर निच्चे गी ओ, निच्चे गी ओ अलो सर उपर गे, उपर गे करो अब इससे क्या इसके अलावा कुछ एक और वर्ड सो सकते हैं होते सिमिलर मिने, इनक्वार्ड हो जाएगा क्यों चंड हो जाएगा, यह वर्ड आ सकते हैं लेकिन बहुत ही कम चांस है बाकी आपने पेपरंग डोल है आसक डरे टोल लिजी तोई बाकी को नहीं आ गया है सारा में टोल लिजी ठीक है, यह बात पता चली अब दूसरी बात देखिए हमने क्या करा, रिपोर्टिंग वर्ब कर दी अब रिपोर्टिंग वर्ब के बाद में देखिए रिपोर्टिंग वर्ब के बाद में क्या चीज आई थे रिपोर्टिंग वर्ब के बाद में क्या था, टू ठीक है, अब आप सीक्वेंस अगर देखोगे सबसे पहले हमने said को change किया है, चारों sentences में, ठेक है, अब आगे है two, ठेक है, तो एक line लिखेंगे, समन्यत है reporting verb में preposition को हटा देना, समन्यत है लिखा है, इसका मतलब जुरूर नहीं airtime अटेगी, ठेक है, समन्यत है reporting verb से, दो number word है ये, समन्यत है reporting verb में two को हटा देंगे, या preposition को, two oblique preposition कर लो, लिख दिया, दो point हो गए अपने, पहला point क्या था, reporting verb को change करना, उसके बाद क्या word था, two, तीसरा point है, क्या है, connective, तीसरा point क्या है, connective, क्या चीज़, देखिए, हमें connective यूज करना है, कहाँ, देखिए, यहाँ जो है, हमने एक मिले reporting verb, क्या मिला, reporting verb, यहाँ है, कोमा और inverted कोमा, अब कोमा, inverted कोमा को क्या कर देना है, अटा देना, और यहाँ पर हमें लगाना है, connective, क्या लगाना है, और जो है, हमें क्या लिखनी है, reported speech, change करके लिखना है, ठीक, अब यह भी हमें क्या करना है, वाक्यों के according करना है, पहला point देखिए, ठीक, इसमें पहला आ जाता है, assertive sentence, कौन सा आ जाता है, assertive में connective रहेगा, that, क्या रहेगा, क्या रहेगा, ठीक है, that हो गया, और दूसरा point आ जाता है, बी point में आ जाता है, imperative, क्या आ जाता है, क्या जाएगा, imperative, imperative में connective क्या रहेगा, देखिए, पहला रहेगा, two, क्या रहेगा, दूसरा रहेगा, note two, क्या रहेगा, तीसरा होगा क्या, समन्ने बात कर रहे हैं अपने, होगा क्या तीसरा कुछ, connective, यहाँ क्या लिखोगे, two note लिखा, और ध्यान रखेए, यहाँ पर आ सकता है, that भी, क्या आएगा, that कौन सा होगा, lettuce वाले वाक्य में, अब यह याद करते चलो, ठेक है, किस में होगा, let's वाले वाक्य में होगा, किस में होगा, let's वाले में, ठेक है, आजकल जो है वो यह वाला department, let's बोलते हैं, let's, let's नहीं, let's, ठेक है, कोई ना, भोले प्रानी है, बोलने दो, सुद्धे प्रानी है, समझ में आई बात, अब sentence आ गया, ठेक है, he said to me, सुनो, सुनो, सुनते चलो, he said to me, he said to me, do your work, तो he advised me to, don't do your work आ जाएगा तो, not, he said to me, let us do our work, अब that आ जाएगा, ठेक है, साधर नमद, तीसरा है, तीसरा क्या है, interrogative, तीसरा है, interrogative, अब तीसरा जो interrogative sentence आया है, उसके अंदर जो है, वो connective ध्यान रखें, ठेक है, दो तरह से देखेंगे, पहला अगर कोई वाक्य है, डबलु एच वर्ड से शुरू हाओ, और दूसरा कोई वाक्य है, helping verb से शुरू हो, ठीक, अब अगर कोई वाक्य है, अगर वर्ड से शुरू होओ, तो same डबलु एच वर्ड जो है, वो अपने लगा देंगे, वट विच, हू, हूम, वगेरा वगेरा, जो भी अपने लगा देंगे, लेकिन अगर helping verb से होना, तो हम क्या लगा देंगे, या तो लगा देंगे, if, या फिर लगा देंगे, weather, क्या लगा दिया, weather, if या फिर, weather, ठीक है, समझे बात, अब if और weather में क्या change है, weather वाला, अब सुनो द्यान से, मैंने पहले भी बताया था, कि if और weather में से कोई भी लगा दो जाए, अब ये बिलकुल जो क्रांतिकारी words है, ठीक है, नहीं सर, ये choice में लगा जाते है, ठीक है, मानली बात आपकी, मैंने पहले भी बहुत बार बताया है, कि ये जो weather है ये choice के अंदर use किया जाता है, ये और if जो है, समनेत लगा दिया, जैसे मैंने sentence बोला, कि will you take tea, क्या लगा ओगे, अब डबलु अच वर्ड तो है नहीं, क्या लगा ओगे, if लगा दिया, ठीक है, दूसरा मैंने लग बोला, will you take tea और coffee, वैद लगा दिया, ये ठीक कावत है, आठव दुबारा बोलता हूँ, he said to me, will you take tea, और चार option में, if नहीं है, तो थे रुसोगा के सही बताओ, नहीं, रुसोगा के सही बताओ, तो जीक रहा है कि रुसोड नहीं, कर रहा है क्या मन, थोड़ थोड़, अरे देखो, अब इसका answer क्या होगा, will you take tea, क्या तुम चाय पीओग या तो yes होगा, या फिर no होगा, यानि पूछ तो मैं choice ही रहा हूँ, will you take tea, एक choice ही तो बात पूछ रहा हूँ, तो हर जो interrogative sentence जो नहीं, helping verb से शुरू होता है, वो क्या होता है, एक choice के sense में ही पूछते है, will you go tomorrow, क्या तुम जाओगे कल, बना, ना, आप, सोश या, है, will you go tomorrow, बल्चाल शा, मिलें, है, सही है, समझे ना, बात को, तो पूछ तो choice ही रहा है, ध्यान रखें, आप चे लिख लीजिए, चे कुछ भी कर लीजिए, कि कि किसी भी interrogative वाक्या, जो helping verb से शुरू हो रहा है, उसमें दोन्नों ही आ सकता है, हाँ, आप ये जरूर कर सकत हो कि ये choice में आएगा, तो अगर choice वाले वाक्या हो, और option में दोनों हो, तब तो ये करोगे, weather करोगे, choice वाले वाक्या नहीं हो, और option में if है ही नहीं, तो क्या करोगे, weather करना पड़ेगा ना अपने को, तो if और weather दोनों लग सकते हैं, समाने तो if करिया जाता है, क्योंकि spelling तो यह क्या हो गया बात किसकी interrogative किसकी हो गई interrogative sentences की अब एक और बचता है क्या exclamatory sentence डी पार्ट में आ जाता है exclamatory sentence जिसमें connective रहेगा that क्या रहेगा that sentence लिखू में है अब हम connective word तक पहुंच गए है sentence लिखू है ना लिखू ना लिखू किसने बोला नहीं किसी नी बोला as teacher said to me comma inverted comma have you completed your homework have you completed your homework अब अपने को यहां तक ही आना है अग्य ना चली हो जादा ब्याद्धी मत चली अगे कौन जानो अपन अठ्थे सी आगे अपप पुठा मुड़ जिश अगे रस तो बंद है देखो बोलो sentence फील किया हमने यहां तक तो फील फील ही करना है अगे देखना है पहचान की कौन सा sentence है कैसे पता चला बताओ गेड़ू यह भीरो चली था ने और था ने टे कठ्थेप इंटरोगेटिव सेंटेंस है वक्त बताओ टू को चेंज करना है के नहीं करना है मैं बार बार इतनी बार यह बात बोल दूँगा आप फिर इना ऐसे सोचोगे कि हाँ सर अब मैं समझ गया सर थे ने रोड़ तूड़ी ना करो बारी बारी थे माने रोला ना करो यह करना ला जोगा थे मैं जब दो तीन दिन जो भी अपना चलेगा न उतने इतनी बार बोल दूँगा मैं यह बात कि आपके याद होने के अलावा कोई जो रस्ता ही नहीं बचेगा और फिर भी अगर गलत करके आगए पेपर में सर मैं नी और तू देख किर मैं रजी फिर बाद में चेंज कोन करियो थे के यह सर फिर इयन आके यह आगे थे आपने नाम नहीं लिखा यह फिर सेलेक्शन होगा ठीक है गुर जी ओगलत हो एक ऐसे मत करना सिर्फ असरेटिव सेंटेंस इंटेरोगेटिव है तो क्या लिख अब बाक्या किस से शुरू हो रहा है इंटेरोगेटिव है उसे चार ओप्शन में देखो इफ वैदर है क्या हो सकता है एक में एक में इफ हो सकता है एक में वैदर हो कुछ भी लिखो फिर भी हम ट्रेडिशनल चलें आठ वी नमी दस्वी बाग्यार वी तक चलें और ग्र क्यूं मुट्टी स्पिलिंग ठीक है अब देखो आगया है तो अपनों ने क्या लगा दिया इफ लगा दिया और जो है आगे की परिष्थितियां आगे रहेगे ठीक है यहां तक ही पहुंचना था दूसरा सेंटेंस देखिए दमेन सेड कोमा इन्वेटेड कोमा देखिए रहे वाक्या को देखा थोड़ा सा खुशी हुई देखके ठीक है क्योंकि जिद मैं लिखन लागे जो चार बात कर ली बहुत ही खुशी हुई मैं अटता है लिखिए नहीं तेम चार अता ही कर ली बताओ ठीक है अब जो है खुशी है भी हाम ने जो है जो बात मन में थी वो मन में नहीं रही हमने बोल दी है ठीक दा मैन सेड एल्प मी प्लीज ठीक है तो प्लीज देखते हैं थरमंतर काल जमिया जिस रोस होगे लोगे लागे जना दो बटी चा प्या दी थान वोगी फ्लीस देखता है कि है हो ए है रिक्वेस्ट जिद ओर हो हो है रिक्वेस्ट है ठीक है तो दर मैं से अक्यां कियो को ने करें गांगे कि न खाहि औरो मात ऑखराब हो जो अधरी बगुघ कि आखए गया में करना है कि रिक्वेस्ट अ हैरी कि और फॉल नहीं है तो क्या कर देंगे, बस इतना ही करना, अग्ग कोन जाना हो, अग्गड, देखो, गडबड़ो जेली, आग्ग जाए बाद में, समझें, तीसरा सेंटेंज देखते हैं, यू आर गुड बोई, यू ब्लेड प्रेशर, आड़ देखो, जेए सहीन नहीं, भेर रोजा नहीं, वेलो उन्चो नीचो, बादेगी, बॉत्तल सेंट बॉत्तल, वो इया पकड़े चालना पड़े गरेलो, कई दिन, दा बोई सेस्टो में, यू आर गुड बोई, वेरि गुड, शाबास, वो बिजली वड़ा सुच है न, चक चक करो करो, इतनी बार गुरु जी मैंने इतनी बार बताई है ये बाते हैं, कि ध्यान रखो, ध्यान रखो, ध्यान रखो, ध्यान रखो, मैं कू नहीं, ओप्शन में पहला है, मैं टोल्ड कर देओ, पहले option में told कर दो गया काम हुआ दाख यहां तक ही बनाना है you से पहले पहले तक अब देखो वाक्या में ध्यान में रखें कि sage आया है यानि present में आया है तो sage आया है तो यहां पर कोई tells वारी बात देखो चार option में क्या लिखोगे the boy tells tells ही क्यों लगाया क्योंकि वाक्या कौन सा है समझे बात देखो गलतिया मत करो यह बात दुबारा revise कर रहे हो ना ठीक है I know very well कि आपने पहले भी बहुत पढ़ा है इस चीज को I know very well कि प्रशन भी गलत नहीं हुए लेकिन कमिया देख लो कितनी है अब भी अब भी कितनी कमिया है और आपको अपने आपको साधारन questions में जो पीछे नहीं आटने देना समझे बात यह साधारन चीजे हैं अगर इनको बनाना पड़े ना इनको वाक्य बनाने पड़े अपने को जैसे यह sentence इसको बनाओ तो जितनी जिसकी बुद्धी उतने इसकी answer बन जाए दो तीन चार तक बन सकते हैं ठीक है जितना जिसकी intelligence है लेकिन अगर select करना पड़े ना तो ध्यान से हैं इन वाक्य में मैं कूँ पहला told कर देओ पहला option में और कई आला आला करता फिर आगड़े हम आले होगे उकराब का हम मैं केक रूम नो दिख्यों को अब की ना करो थे अब थेपस्ता ओभी ना करो अगा भारम बरो कहते हैं ना ये हर कोई कहता है कि पेपर को ध्यान से पड़ो पेपर में जाके पहले प्रेपर को थे से पड़ो आगड़ती भी ना करियो गड़े पहला पेपर प्रेपर पड़ो बाद में करन बेटो इतम गंटी लागजे तीन चाहर कठी ओमार सीट रेजे खाली बाद में बुट्टून कलो रेजे यहां कर गया इस रेटेक्टर है तरियां स्टार्ट और गया आजे मुझ बंद करके मत असो टैल्स आ गया टू को उड़ा देना है और क्या कर देना है मी और यहां पे क्या गया यहां तक हमने इस चीज को देखा है अब देखिए आगे क्या वर्ड था क्नेक्टिव के बाद में क्या था प्रणावन क्या था प्रणावन को एक बार स्किप करेंगे क्यों प्रणावन आगे भी है हम करते हैं Verb Change in Reported Speech अब जो है पहला ही चल रहा है वैसे ठीक है Verb Change Verb Change in Reported Speech हर किताब के अंदर जो है इस तरह की बाते होंगे हर एक किताब के अंदर और वो क्या बाते होंगी एक लंबी लिस्ट होगी होगी की Verb की First Form को इसमर अब यहां पर आकर आपको एक बात है ना अपने माइंड को दो मिनट श्यांत रखके एक मिनट के लिए सेट करना है और जरूर ही करना है हवा का जोका है क्या कि कोई आया है मुझे लगा कोई आया है फिल्मी सीन फिल्म में करते हैं यह उदास हो यह बैठे रहा है रहे कदम यह गर गर चिमक है फिर क्या हुआ कुछ नहीं कुछ नहीं हवा का जोका है अभी टाइम पड़ा है तो वर्ब चेंज अब यहाँ पर एक mind set रखना क्या कि passive और अब यह गलती करोगे definitely लिख लो यहाँ पर यह गलती करूँगा मैं 100% करूँगा हाँ यह लिखो कि यह गलती मैंने नहीं करने है देखिए हमेशा ध्यान में रखें कि passive का होता है वर्ब की first form को किस में is, mr और v3 में यह होता है यानि वो इस change में 10 समेशा सेम रहता है चाए active हो चाए passive हो अब एक बात ध्यान में रखना यह बात जब भी narration की practice करो ना तब यह बोल देना लेकिन passive में ऐसे होता है अब चलो ठेक है थेहिया करियो अब आद धोड़ो दूसरे बात कर शाबा थरो जी करें तो बोलियो ने करें तो ना बोलियो क्योंकि थेहिया करोगा बारी-बारी आँ सोचोगा कि narration में तो क्या है tense change होता है लेकिन passive में tense change नहीं होता अब बारी-बारी बोलोगा और अग्या जागे फिर थरो दिमाग वो पल्टी खाजेगो narration में तो change होता है कि नहीं होता है passive में होता है मतलब बठ जागे देख लिए यह डोड़ा उन्चे इचड़ रहेगा इल्ली कॉंट में narration कि को देख इसमें tense change करना है यानि हमें अगर direct speech में present मिलता है तो indirect speech में past में लेकर जाना है एक गोड़ा काड़ा करकर गए गोड़ा मरने के बड़ी यादत पढ़ी है ले लिसले ने देखो दाना किन गयो वो बढ़न दे नहीं ठीक है तो present को past में लेके जाना है अब मैंने आपको कितनी बार बताया है ठीक है दो ही rule है इसके वरब change के दो ही rule है फिर 6 हो रहा है ठीक है अब इसमें कर दिया हमने वरब की first form किसमें change करोगे अब वरब की first form होती कितनी है is m और r किसमें बदल दोगे words और फिर होता है has has और have किसमें बदलेंगे had में फिर होता है do और does किसमें बदलेंगे did में ये भी वरब first ही होगा इसके बाद में हो गया अब इनके बाद आप देखिए models देखिए can है तो present है और could है past है will present है और shell भी क्या है present मैं देखो क्या कह रहा हूँ will को और shell को मैंने present क्यों बोला tense पड़े थे ना उसमें हमने माना था कि future tense नहीं है ये present अब इसमें क्या हो जाता है एक साथ लिखेंगे अपने क्या would और should में इसकी भी अपने पास technique है कि कब would should होगा ठेक है make को किसमें बदलोगे किसमें बदलोगे might में ये भी present past प्राधारित है के नहीं है है ना यहाँ rule क्या लगए ये present ये past yes ये present ये past yes तो पहला rule complete कि present को past में लेके जाना है अब दूसरा rule देखिए past को क्या बनाना है past perfect past को क्या बना देंगे अब ये past है दिख लो सारे देख लो were a second दूसरा क्या है wo word फिर क्या है head फिर क्या है did ये सारे past है अब इनको लेके जाना है head third form किसमें head third form बुस इतना याद रखो अब देखो word second है तो head third अब wo word है तो head bean में change होगा head bean भी क्या है word की third form है head है तो head head में change होगा head खाने के sense में head head में change होगा तो head पहला तो आ गया थर्ब्यत दियो जाएगा verb की second form किसमे head verb third words word किसमे head bean तो ये bean क्या verb की third form नहीं है क्या yes head किसमे होता है head head में होता है yes होता है और उसके बाद में did किसमे हो जाएगा head verb की third form ये देखो एक रूल नहीं है क्या एक ये ना paper में बताऊंगो मैं था ने test में बताऊंगो मैं था ने अब तो yes sir, no sir, hanji sir, jee sir present को past में और past को past perfect में अभी तक ये दो rule हुए है ठीक, उसके बाद में दो model बचते हैं, कौन सा? must, अब must को हमेशा must में रखो, must को क्या करो? head to बनाओ, और must को क्या बनाओ, would have to must के तीन changes होते हैं, sir फिरो तो दो रोज जो काम, जम्मा दो रोजो को नहीं हो है must अगर paper में प्रशन में आता है, direct squeeze में, तो चार option में देखना, समाने तो इन में से ये की मिलता है और दो मिले तो उसकी भी अपने पास कहाणी है थोड़ी सी, फिर आता है need note, need note, need note जो है ना, उसको need note में रखेंगे, need note में, ठेक है अब ये तो होगा वाक्य में sense के अधार पे, ये होगा वाक्य में sentence के अधार पे ठीक, sentence के अधार पे होगा ये, need वाला, need को head to में, need को would have to में ये सारी कहानी याद रखके, च्छै बाते हैं और याद रखने, च्छै ना करांगे, थोड़ी करांगे, कम करांगे, कच्छै बहुत है inquired to preposition नहीं लगाना है क्या, नहीं, कमत लगाए ये हुई ना clear कहानी, ठेक है, अब क्या द्यान, लिख दिया क्या अब देखो, reported speech की verb change नहीं करने यानि आगे हम कुछ एक परिस्तितियां देखते हैं, जिनमें हम क्या सोचेंगे, कि चे कुछ भी हो जाए reported speech का tense change नहीं होगा, change नहीं करने का मतलब क्या है verb में tense change नहीं करेंगे, समझ में आई बात, पहला rule क्या बताओ पहली बात, अगर reporting verb present या future में हो अगर reporting verb present या future में हो, जैसे थोड़ी देर पहले sentence लिखा था, he says to me he says to, अब यहां पर एक इस बात को और छोटा कर सकते हो, क्या, कि अगर reporting verb past में है, तो ही change करें या बात हो सकती है न, वहीं तीन tense माल लो present, past, future ठीक है present और future में change नहीं करनी, तो करनी कब है याद रखें, अगर verb की second form reporting verb में हो अगर reporting verb past में हो तो ही reported speech का tense change होगा इन दुनों में से कोई भी एक बात याद रख लो oblique में है, यह और में अथ्वाम पर सनाए गरें हैं, वो है हो समझ में ही बात है है दूसरा point अगर, अब पहला रूल किस पर अदारित है, reporting verb पे, और दूसरा रूल किस पर अदारित है, अगर reported speech, एक, यूनिवर्सल टूथ हो अब यूनिवर्सल टूथ हो, यह हमने टेंस में पढ़ा था, क्या पढ़ा था, कि ऐसी वरब, जिसका time तीन हो, जिसके time क्या हो, तीन हो, present, past and future, लेकिन उसमें जो habit आती है न जो, I always teach English, थेक है, तो इसको I always taught करना है अपने को, past and future, यह बाद की बाद है, यूनिवर्सल टूथ हा जाए, वाक्य में, अब यूनिवर्सल टूथ हा जाए, scientific fact आ जाए, mathematical जो है facts आ जाए, वो सारे यूनिवर्सल टूथ होते हैं, मान लीजिए यह, थेक है, scientific, science ने प्रूब क policy, ठेक है, sun rises in the east, water boils at 100 degrees, 2 and 2 makes 4, इस तरहें के word आजाए, तो वर्ब को change नहीं करना, मैं रूल बता रहा हूँ, रूल रटलो, आज के दिन के बाखी कहानी जो है, वो अच्छी तरह से सही हो जाएगी, तीसरा क्या लिखें, तीसरा, अगर reported speech एक past habit हो, अगर reported speech एक past habit हो, तो भी अपने को वर्ब change नहीं करते, क्यूंकि वाक्य में आएगा always, और always के साथ head third लगाना जो है, वो गवारा नहीं होगा, अच्छी तरह से, समझने वाली बात जो है, वो नहीं है, हाँ जी, हाँ जी, समझ में आई बात है, example से ज़्यादा समझ में आएगी, ठीक है, अभी परिशा, present habit change कर देंगे, फिर चोत्ती बात देखिए, अगर, time close आ जाए, अगर, reported speech में, time close हो तो, ये चार ही मानलो आप, इन चार परिश्थितियों में, reported speech जो है, वो change नहीं करेंगे, ठीक, लिख दिया के चारो, मैं practice करवाता हूँ आपको भी, आप सारी चीज़े, अब हमें वरब change करनी है, साथ में, प्रनावन पर देखिए जान नहीं देना, अभी के लिए आप क्या करोगे, दोन वरब change करोगे, next जो sentence लिखेंगे उसमें, change करोगे या नहीं करोगे, वो आगे की बात है, ये effect आएंगे, तो reported speech को change नहीं करेंगे, ध्यान, time adver भी होता है, when where, when वाला, करें exercise, बोलो, चलिए, sentence देखिए, अरे सुन He said, inverted comma, sentence हो गया, I have done my work, अब देखो, सुनो ध्यान से, sentence आ गया हमारे साथ, अब हमारे mind में बहुत सारे rule है, ठीक है, सुनो ध्यान से, बार बार एक sentence देखो न, तो rules पढ़ लो, ठीक है, He said, अकेला आया है, टू को नहीं लाया, भाईया को, ठीक, sentence कोन सा है, कैसे पता चला, विना तो ओ, ना वो, कुछ नहीं, ना तो वो है, और ना वो बिंदी अलव है, है, और ना, कि जो, order advice request है, कुछ नहीं है, तो बचा क्या, असरेटिव, चलिए, चेंज करना शुरू करते हैं, और reporting verb किस में है, पास्ट में, अब पास्ट में, रिपोर्टिंग वर्ब हो, तो अंदर वर्ब क्यों चेंज है, को होगा, अब चार ओप्षन में देखना, आपने, said को change नहीं किया हुआ होना चाहिए, yes, that होना चाहिए have को head होना चाहिए बस यह देखो प्रशन सही करो वेक करगे गरेन आजे यो सारा करगे गरेन हो देखो sentence बोलिए जरा he said that he said वास्तो में यह तो अपने बोलते है क्योंकि हमारे इस वर्ड को कुछ और संग्या दी जाती है that अब यह pronoun हो गया ना यह pronoun मैंने लिख दिया अब आप tension मत लेना इस बात की ना भी प्यूंची नी ची मत करना यह I को मैंने ही लिख दिया अगे बता दूँगा अब reported speech आगी reported speech की वर्बा गई अब इसमें क्या आया है had third form have third form तो यह present है क्या है इसका past क्या होगा had done यह पहला sentence हो गया हो गया दूसरा ही सीज कोमा इन्वेटेड कोमा ही सीज ओपन यूर बाक्का अब देखो वाक क्या क्या है सीज ठेक है क्या हुआ बाक्का डोंट यूनो वट इस बाक्का है क्या बना सीज तू नहीं आया चेंज वेरी कुट होगा यह हमारी पावर है होगा क्योंकि वाक्या कौन सा है imperative है अब ध्यान में रखना imperative sentence की वर्ब को चेंज नहीं करना क्यों नहीं करते भई चलो अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ यहाँ टू नहीं आया है वाक्या imperative है अब चेंज करेंगे कैस को सेड को करेंगे कर दो चेंज क्या लिखूँ रिक्वेस्टेड कर दे क्या कर देते हैं चलो आपने कह दिया क्योंकि अब इसकी वरब चेंज करेंगे के नहीं करेंगे नहीं करें का कर दियां गुर्जी थे बता देखो तकर देंटाल कर देंगे असल है बता देओ ना कर देओ फेर ठीक है ठीक है अब देखो योर वर्ड है ना यहां कुछ है नहीं नहीं एक बार माई वर्ड लिख रहा हूँ इसको भी मैं बताऊंगा कि क्यों आया अब मैंने इस वर्ड को चेंज क्यों नहीं करा ठीक है टू के बाद में मेशा वर्ड की फर्स्ट फोम आती है पहली कहानी तो यह सी दूसरी बात यह है कि यह ओपन वर्ड है ना ओपन वर्ड है यह सेंटेंस के अंदर टेंस कौन सा है बताओ इंपेरिटिव सेंटेंस का टेंस कौन सा होता है नहीं होता है टेंस लेस होता है कितनी बार बताया था यह टेंस लेस होता है क्या होता है टेंस लेस होता है तो यह इस तरह से बन गया ठीक है आगे करें नेक्स्ट सेंटेंस देखिए उकी लिख खिड़ु है सेंटेंस देखिए और यहाँ आते ही एक बात सोचनी है आपने क्या माइंड में आनी चाहिए कि यह फ्यूटर रिपोर्टिंग वर्ब किसमें है फ्यूटर में है और आगे वाले वर्ब को चेंज नहीं करना यह बात आप आते ही बोल दोगे क्यों बोलोगे क्योंकि मैंने बताया है रूल है किताबों में लिखा है कि reporting वर्ब अगर future में हो तो आगे की वर्ब change नहीं करना अब पटाक से mind को set करिए और चार option में देखिए कि are you है तो ये are you क्या बन जाएगा he is क्या बन जाएगा एक ही बार में क्यों क्योंकि विल है ये change होगा नहीं आपन आदत प्रेड़ी है ताते ताती के change करनेगी आर ने आपा हो यू आर है ना तो वोजबर देखांगा बो करगे दिदी सही है ठीक है फिर दिदी दूसरी दिदी बतासी कोई बतावाचे कदेख विल ये निबार है अक्या हम चेंज करी फिर केसी आल ले अड़कानी खतम हो है अगले एपिसोड में क्या आप देखेंगे he will अब टू आया है इंटेरोगेटिव है he will ask का ask कड करूँ नहीं धर जीकरत बता देओ कौन करनों क्या ask कर देखेंगे मन कर रहा है नहीं कर रहा है he will ask to code आदिया he will ask me are you are पहले आगया तो क्या लगेगा if or whether इंटेरोगेटिव है तो connective क्या रहेगा if whether you क्या बन गया he हाँ ये इसके coding होगा तो क्या हो जाएगा if I तो was हाँ हाँ सही है गुर्जी एकदम को और ना खोले करो if I am a teacher अब देखो हमने क्यों नहीं चेंज करा ये इसके कारण चेंज नहीं करा will के कारण हो गया समझ में आई बात last sentence पढ़िये, the man said to me two आ गया change करना ही करना है two आजे तो change करना ही है two है तो change करना ही है नहीं क्यों कहा तो बोथ है भूल गया अब उल्टो लेगे चाल पड़िया मैं को असरेटिव वेर two नहीं वैज़त तो change कों करनो और two भी होए रसरेटिव है तो change करना ही है कुल मिला गई है यादर कुल भी two आ जे तो change करना ही करना ही two हो था अपन सोच नहीं को नहीं भी change करना ही करना ही नहीं करना ही थाय आप के लिखूँ the man told me that क्यों लगए हो वाक्य में हाँ कै वाक्य में अगे के बूल गया वाक्य में अब आगे sentence पूरो किया करना हूँ वाक्य में के को नी ब्याद्धी मची रहा है अब आगे जो है bravery is always rewarded इस वाक्य को पटके क्या feeling आ रही है कह जी बात तो सही है आई भी लेंगा है कह बात सही है इती भी लेंगा है अच्छा न्यालो या क्य है bravery is always rewarded is rewarded इस रिवार्ड़ड़ टेन्स कॉन सा है पहले ये बताओ है पक्का कैसे है या कॉन खेला इज वर्ब है ना इसलिए present और passive में है ये ऐसे कह दो ठीक है लेकिन ये क्या है इसका time कॉन सा है time तीन नो है past में भी bravery को reward दिया जाता था वर्तमान में भी और आगे भी यानि एक ऐसा sentence है जो universal truth के स्रेणी में आते हैं bravery को इसको as it is लिख देना है इसको as it is लिख देना है ना पक्की बात है चलिए फिर ठीक है